इंजीनियर्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की तरफ से वेरियस पोजीशंस पर वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर civil, electrical, mechanical, computer science के अलावा भी यहाँ पर आपकी अलग अलग ब्रांचों को एलिजिबल किया गया है। फ्रेशर्स एलिजिबल रहेंगे। और क्या बताया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बेंगलुरु की तरफ से 10 जून को जारी किया गया है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। ये आपकी एक नवरत्न कंपनी है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज है। तो फिलहाल इनकी तरफ से आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी आई हुई है। वीडियो में आगे जाने से पहले बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो जिन लोगों ने बी बी टेक किया है रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में, और इसके साथ में यहाँ पर आपको हाईलाइट में करके बताया है, candidate domicile must be from southern region Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Telangana, Kerala और पुडुचेरी ओनली। यानी यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने बी बी टेक किया है रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में और आप इन राज्यों के निवासी हैं तो ही आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन एग्ज़ाम के आधार पर रहेगा। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियर्स के लिए, इलेक्ट्रॉनिक एंड टेली कम्युनिकेशन इंजीनियर्स के लिए, electronic and instrumentation engineers, civil engineers और केमिकल इंजीनियर्स के लिए। तो इन लोगों को यहाँ पर जो है बुलाया गया है 21 जून को। बाकी में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं mechanical engineers, mechatronics, industrial engineering and management, industrial production, computer science, computer science and engineering, information science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंजीनियर्स को यहाँ पर बुलाया गया है 22 जून को। बात करें आपकी अपर एज लिमिट के बारे में, तो अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी 25 साल रखी गई है और इसके साथ ही यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा, जैसे एस सी एस टी को 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का और P W B D candidate को यहाँ पर एज में 10 साल का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। अगर आप यू आर या फिर ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो बी बी टेक में आपके मिनिमम 60%, अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो बी बी टेक में आपके मिनिमम 50% मार्क होने चाहिए।
बात करें आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में तो मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है और इसके साथ ही यहाँ पर आपको कैंटीन फैसिलिटी और ट्रांसपोर्ट की सुविधा भी प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन उसके लिए जो भी चार्ज होगा वो आपकी फ़ीस से लिए लिया जाएगा। अगर आपने बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेने हैं और उसके साथ में आपके जितनी भी फ़ोटो कॉपीज़ हैं आपको लेनी है और आपको पहुंच जाना है इनके इस वाले ऑफिशियल एड्रेस पर। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैंक यू, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।